AWANEESH TUTORIAL BRAND channel में एक बार आपका फिर से स्वागत है। जैसा कि आप थंबनेल में देख रहे होंगे कि UPSSSC लेखपाल एवं अन्य भर्ती, तो UPSSSC में क्या चल रहा है उस पर डिस्कस करना है। lekhpal dv date और उसकी कट ऑफ, mukhya sevika शॉर्ट लिस्टिंग और उसका एग्जाम कब तक। JE-2018 रिजल्ट तो आया, लेकिन इसकी डीवी कब तक होगी, इन बिंदुओं पर टिप्पणी करना है। तो dv skip कौन करें, ये भी एक महत्वपूर्ण संदेश कहिए और साथ में आग्रह भी कहिए, ठीक है। चलिए देखते हैं। और हाँ भाई, यदि वीडियो पसंद आए तो लाइक करना ना भूलें और इस चैनल पर नए हों तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। देखिए, पहली बात तो lekhpal dv date और कट ऑफ की बात की जाए तो जो lekhpal dv date है, जो सचिव जी से अभी JE-2018 के रिजल्ट आने के उपरांत कुछ बच्चे मिलने गए, तो सचिव जी का कहना है कि अभी आपकी डीवी की डेट हम क्लियर नहीं कर पा रहे हैं, क्योंकि हो सकता है पहले लेखपाल की डीवी कराएं। तो वैसे आप सचिव जी से तो अच्छी तरह परिचित हैं कि गोलमोल घुमाना इनका तरीका रहा है। तो लेखपाल की डीवी पूरी उम्मीद है इनके कथनानुसार सितंबर माह में चालू हो जाएगी। और ये भी जान लीजिए कि dv date की पूरी संभावना है कि अगस्त में जो भाई आयोग में चल रहा है उसी के अकॉर्डिंग आपको हम बता रहे हैं, ठीक है। उसके अनुसार अगस्त माह में मीन्स 15 अगस्त के बाद dv date घोषित हो सकती है, किसकी, लेखपाल की, ठीक है। एक शब्द मैंने कट ऑफ लिखा है तो उसकी चर्चा आगे करते हैं, क्योंकि डीवी कट ऑफ तो आपको ऑलरेडी पता ही है, ठीक है, लेकिन ये कट ऑफ है final cut off की बात मैं करना चाह रहा हूं। और एक महत्वपूर्ण आपको जानकारी दे दें कि मुख्य सेविका की शॉर्ट लिस्टिंग कब तक और उनका एग्जाम कब तक, तो इनकी भी जो चर्चा हुई है बहुत गोपनीय बात कह दीजिए कि मुख्य सेविका की शॉर्टलिस्टिंग 15 अगस्त से पहले पूरी पूरी उम्मीद है कि हो जाएगी। ठीक है, हालांकि आयोग है वो भी UPSSSC आयोग, तो इसको अच्छी तरह आप जानते हैं, लेकिन पूरी उम्मीद की जा रही है। अभी तक चूंकि जितनी बातें आयोग में चल रही हैं सब सत्यापित होती चली जा रही हैं। जैसा कि JE-2018 पर जिस दिन मीटिंग हुई उस दिन ये हुआ कि रिजल्ट आएगा नहीं आएगा, लेकिन शाम तक रिजल्ट आ गया, जबकि शाम मतलब सैटरडे की शाम को, नहीं तो ये उम्मीद थी कि कहीं आज नहीं आएगा तो मंडे को आएगा, लेकिन उस दिन रिजल्ट आ गया। ठीक है, तो इसलिए बातें काफ़ी सत्य होती नजर आ रही हैं। और जो संभावना बनी है मुख्य सेविका पर, उन बहनों को ये बता दें कि भाई आपकी शॉर्टलिस्टिंग पूरी उम्मीद कहिए तो 15 अगस्त से पहले हो जाएगी। और शॉर्टलिस्टिंग के लिए आप घबराएं नहीं। शॉर्टलिस्टिंग में आप जीरो प्लस हैं वैसे, चूँकि भाई आपके पद के हिसाब से, चूँकि मुख्य सेविका की जो एलिजिबिलिटी है ढूंढने पर मिलेंगे नहीं पेट 2021 में, इसलिए परीक्षा के लिए सभी लगभग शॉर्टलिस्ट हो सकते हैं। लेकिन ये कहिए भाई कि एक मेरे अनुसार तो फाइव प्लस हैं तो आप शॉर्टलिस्ट किए जाएंगे हंड्रेड परसेंट। अब रही बात मुख्य सेविका एग्जाम कराने की जो बात चल रही है, आयोग में इसकी जो जानकारी मिल रही है वो 20 सितंबर के आसपास, मीन्स इसलिए आप अपने आप को तैयार रखिए हमेशा, अपने प्रिपरेशन को और बढ़ा दीजिए, क्योंकि मौका बार बार नहीं आता है। इसलिए ये आपके लिए बहुत सुनहरा अवसर है, तैयारी में लग जाइए, क्योंकि बहुत ज़्यादा आपको मिलेंगे। शॉर्ट लिस्टिंग से एक महीने का समय मिलेगा और ये पूर्ण उम्मीद मैं कर रहा हूँ, जो अंदर से जानकारी मिली उस जानकारी के अनुसार आपको बता रहा हूँ कि शॉर्ट लिस्टिंग आपकी 15 अगस्त तक संभव है और एग्ज़ाम आपका 20 सितंबर तक संभव है। ठीक है, और चलिए JE-2018 पर बात कर लेते हैं। तो JE-2018 का रिजल्ट सैटरडे को आ गया और कुछ बच्चे मिलने के लिए गए थे डीबी के लिए कि dv date नहीं जारी की, जबकि आयोग, यही आयोग पहले जुलाई माह में बोला था, जुलाई की शुरुआत की बात कर रहे हैं कि हम 20 जुलाई तक हर हाल में जेई का रिजल्ट दे देंगे और विथ dv date, माने dv date के साथ। लेकिन ऐसा कुछ नहीं, करते करते लाके कहाँ पहुँचाए, अगस्त में रिजल्ट निकाल रहे हैं। और डीबी चूंकि बहुत ज़्यादा बच्चों की नहीं है, ठीक है ना, तो सत्रह अठारह सौ कुछ नहीं होते, इसलिए आप की डीबी जो है बहुत हल्के में ले रहे हैं। संभवतः इस समय आयोग के ऊपर जो दबाव पड़ रहा है वो लेखपाल की डीबी का दबाव है। उनके धरने कामयाब हुए हैं और जो लेखपाल के बच्चे माने उसमें सिलेक्टेड हैं डीबी के लिए, वो सभी अपना प्रयास आज भी जारी रखे हैं। क्योंकि जैसा चैनल से बराबर ये रिक्वेस्ट की जा रही कि आप बैठे ना, आप अपनी मेहनत लगातार करते रहिए, तभी कुछ फल मिलेगा। तो वास्तव में देखने को मिल रहा है कि अभ्यर्थी जो है किसी न किसी मंत्री से अपनी बात मुख्यमंत्री तक पहुंचा रहे हैं, चाहे जैसे। तो इसलिए आयोग के ऊपर दबाव पड़ चुका है। आयोग जो है बहुत जल्द डीबी की तैयारी में लगा हुआ है और 15 अगस्त के बाद dv date घोषित हो सकती है। हो सकता है कहीं पहले न हो जाए कि कल आप कहें नहीं सर आप तो 15 अगस्त के बाद कह रहे थे, लेकिन ये आयोग है, पूरी उम्मीद है कि डीबी जो है आपकी डेट अगस्त में ही घोषित हो जाएगी और डीबी आपकी सितंबर माह से प्रारंभ हो जाएगी। ठीक है, चलिए एक टिप्पणी और करनी है, dv skip कौन करे? तो dv skip उन भाइयों बहनों से करने के लिए कहा जा रहा है, आग्रह किया जा रहा है, कहा नहीं जा रहा भाई, आदेश मत मानिएगा, उन सभी से आग्रह है। और जो भी इस चैनल को देख रहे हैं, आप ये वीडियो इस चैनल पर देख रहे हैं, तो आप सभी से आग्रह है कि आपके इष्ट मित्र हों या आप JE-2018 में सेलेक्ट हों, अगर आपकी डीबी पहले हो जाती है और आप श्योर हैं कि आपका हो जाएगा तो पक्का है कि अगर आप उसमें क्या कहते हैं लेखपाल में सेलेक्टेड हैं तो आप dv skip करेंगे।
और अभी जल्द में ही यूपीपीसीएल का भी रिजल्ट डिक्लेयर हो गया है, तो उन ज़्यादा तो नहीं है, उसमें 100-200 कैंडिडेट का वो था, लेकिन चलिए अगर 50 ही है उन सभी, अगर वो इसमें लेखपाल में डीबी की कट ऑफ में हैं, सेलेक्ट हैं 27,000 में, तो उनसे भी आग्रह है कि प्लीज़ आप dv skip लेखपाल वाली कर देंगे, क्योंकि आपके कारण किसी एक भाई बहन का हक न छीना जाए। आप भी दो पैसा कमाएं, अपने माता पिता माता पिता की सेवा करें और उन भाई बहनों को भी मौका दें। तो इसलिए जो भी कहीं सेलेक्ट हैं और वो लेखपाल की डीबी में सेलेक्ट हुए हैं, तो प्लीज़ उनसे आग्रह है कि वो डीबी को स्किप करें, क्योंकि आपकी dv skip से किसी भाई बहन का, एक भाई बहन का परिवार चल सकता है, उनके घर में एक आसरा जग सकता है, इसलिए उनके आसरे को मत तोड़िएगा। भाई आप एक जगह सेलेक्ट हैं, करेंगे तो एक ही जगह जॉब न, और अगर आप दो दो जगह डीबी करा देंगे, माने एक जगह आप सेलेक्ट हैं दूसरी जगह भी डीबी करा देंगे और यहाँ का भी पद आप फाइनल हो जाते हैं और आप कल ज्वाइनिंग नहीं लेते तो वो पद बेकार चला जाएगा। वैसे भी उत्तर प्रदेश में लेखपाल की बहुत कमी है, भारी कमी है लेखपालों की, लेकिन बस चुनाव आता है तो भले कुछ सोच काम करती है, नहीं तो इस समय तो एक एक लेखपाल के ऊपर दस दस गांव का बोझा है, जैसा कि आप बहुत सारे न्यूज़ देख रहे होंगे। ठीक है, एक दिन मैंने एक वीडियो डाला भी था कि भारी लेखपालों की भारी कमी है। ठीक है, जहाँ तीस हज़ार समथिंग, तैंतीस हज़ार समथिंग लेखपाल होने चाहिए, उसमें कितने सोलह सत्रह हज़ार हैं और सीधे कमी है। आठ हज़ार दो हज़ार इक्कीस से ही ये भी जूझ रहे हैं, इनका फाइनल नहीं हो रहा है, लेकिन अब पूरी उम्मीद है कि फाइनल हो जाएगा। इसलिए इतना विनम्र आग्रह है सभी भाई बहनों से कि जो कहीं अदर सेलेक्ट हो चुके हैं प्लीज़ वो dv skip करें। और अब बात करते हैं लेखपाल की dv date और उसकी कट ऑफ पर। तो dv date के लिए मैंने आपको इशारा कर ही दिया है, 15 अगस्त से पहले या 15 अगस्त के बाद रही कट ऑफ, अगर dv skip होती है, जैसे कि यूपीपीसीएल का भी रिजल्ट आ गया, इसके पहले भी बहुत सारी वीडियो मैंने बनाए हैं, बहुत सारे पदों पर विभागों में भर्तियां हुई जो लेखपाल में भी सेलेक्ट हैं माने डीबी में, तो इस वजह से अगर इतनी संख्या निकल जाती है तो निश्चित ही है कि कट ऑफ बहुत कम जाएगी। बहुत घबराने की ज़रूरत नहीं है कि कहीं से देखकर आप हैरान हो जाएं कि बयासी चली जाएगी, चौरासी चली जाएगी, ऐसा कुछ नहीं। ठीक है, जितना डीबी कट ऑफ है उसी से वन प्लस बहुत मैक्सिमम, इससे ज़्यादा नहीं। ठीक है, तो इतनी बात कहनी थी। और कोई लेटेस्ट न्यूज़ अपडेट मिलती है तो हम आपको ज़रूर बताएंगे। और ख़ास बात जो थी यही थी कि लेखपाल की डीबी सितंबर में पूरी उम्मीद हो गई है कि चालू हो जाएगी। dv date जो है अगस्त में जारी कर दी जाएगी। JE-2018 की भी डीबी संभवतः, चूँकि इनकी डीबी में ज़्यादा समय नहीं लगेगा, चार पाँच छः दिन का समय लगना है, एक दिन भी करा सकते हैं, एक से दो दिन में भी, तो इनका भी JE-2018 वाला का भी अगस्त लास्ट तक पूरी उम्मीद इनकी भी की जा रही है। और मुख्य सेविका की जो शॉर्ट लिस्टिंग है वो पंद्रह अगस्त से पहले, और एग्जाम जो है बीस सितंबर तक उम्मीद है पूरी। तो बस इतना ही, कोई और अपडेट मिलती है पुनः उस अपडेट के साथ हम मिलेंगे। कोई भी भाई ऑथेंटिक बात रहती है तभी हम अपने चैनल पर शो करते हैं, अन्यथा नहीं। इसलिए आपसे आग्रह है कि यदि भाई वीडियो पसंद आई हो तो लाइक ज़रूर करें, और चैनल पर यदि नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, जिससे आपको कोई भी लेटेस्ट न्यूज़ अपडेट हो वो बराबर आपको समय समय पर प्राप्त होती रहे। ओके, तब तक के लिए धन्यवाद।